आज हम आप लोगों को प्रतिजन और प्रतिरक्षी अर्थात एंटीजेंस और एंटीबॉडीज के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रतिजन क्या होते हैं या एंटीजन किसे कहते हैं समझ लेते हैं। तो इम्यून प्रतिक्रियाओं को उकसाने वाले अर्थात प्रेरित करने वाले विषैले पदार्थ प्रतिजन अथवा इम्यूनोजन कहलाते हैं। जो इम्यून प्रतिक्रियाओं को उकसाते हैं अथवा कह लीजिए जो प्रेरित करते हैं, ऐसे विषैले पदार्थों को प्रतिजन अथवा एंटीजेंस कहा जाता है या इन्हें ही इम्यूनोजेंस कहते हैं। यानी हमारे शरीर की प्रतिरक्षा में रुकावट डालने वाले या कह लीजिए कि हमारे शरीर में रोगों को पैदा करने वाले विषैले पदार्थों को ही एंटीजन अथवा प्रतिजन कहा जाता है। ये प्रायः बड़े और जटिल प्रोटीन अणु होते हैं। यानी कैसे होते हैं तो बड़े होते हैं और जटिल प्रोटीन के अणु होते हैं। परंतु न्यूक्लिक अम्लों, न्यूक्लियोप्रोटीन्स, लाइपोप्रोटीन्स, ग्लाइकोप्रोटीन्स तथा बड़े पॉलीसैकेराइड्स के अणु भी प्रतिजनों का काम कर सकते हैं। यानी इन विषैले पदार्थों के अलावा भी, इन toxins के अलावा भी न्यूक्लिक अम्लों, न्यूक्लियोप्रोटीन्स, लाइपोप्रोटीन्स, ग्लाइकोप्रोटीन्स तथा बड़े पॉलीसैकेराइड्स के जो अणु होते हैं ये भी प्रतिजनों का काम करते हैं। इसी तरह से पूरे पूरे रोगाणु, जैसे रोगाणु कौन कौन से, वायरस, जीवाणु या इनके भाग या अंश, परागकण, आरोपित ऊतक, आरोपित ऊतक का मतलब होता है transplanted ऊतक या अंग आदि भी प्रतिजनों का काम करते हैं। तो हम सभी लोग जानते हैं कि हमारे शरीर में रोगाणुओं के द्वारा भी विभिन्न प्रकार के रोग फैलते हैं। यानी जो विभिन्न प्रकार के रोगाणु होते हैं उनसे रोग फैलते हैं। रोगाणु कौन कौन से, तो जीवाणु, विषाणु, कवक या परजीवी। यानी कहने का मतलब है वायरस, बैक्टीरिया आदि जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये रोग पैदा करते हैं। तो ये रोग पैदा करते हैं इसीलिए इनको रोगाणु कहा जाता है, रोगाणु कहलाते हैं। तो इन्हें भी प्रतिजन कहा जाता है, यानी इनको भी प्रतिजन कहते हैं। या वायरस, जीवाणु, परागकण, transplanted टिश्यू आदि भी प्रतिजनों का या एंटीजेंस का काम करते हैं। तो कहने का मतलब कुल मिलाकर ये हुआ कि जो प्रतिजन्स होते हैं, जो एंटीजेंस होते हैं, ये हमारे शरीर की प्रतिरक्षा में रुकावट डालते हैं या कह लीजिए कि हमारे शरीर में रोगों को पैदा करते हैं। चलिए अब प्रतिरक्षी या एंटीबॉडीज को समझ लेते हैं। तो प्रतिरक्षी अथवा एंटीबॉडीज अनेक प्रकार की बड़ी प्रोटीन्स होती हैं। जो प्रतिरक्षी हैं या एंटीबॉडीज हैं ये बड़ी प्रोटीन्स होती हैं जिनका निर्माण प्लाज्मा कोशिकाओं में होता है। यानी एंटीबॉडीज या प्रतिरक्षी एक तरह की प्रोटीन्स हैं जो प्लाज्मा कोशिकाओं में बनती हैं और ये सेल मेम्ब्रेन से लगी होती हैं या कह लीजिए रुधिर प्लाज्मा में घुली होती हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो प्रतिरक्षी होती हैं ये कोशिकाओं की कोशिका कला से या उसकी सतह से लगी रहती हैं, उभरी हुई होती हैं या रुधिर के रुधिर प्लाज्मा में घुली रहती हैं। तो रुधिर प्लाज्मा में घुली प्रतिरक्षी प्रोटीन्स को इम्यूनोग्लोबुलिन्स कहा जाता है। जो रुधिर प्लाज्मा में प्रोटीन्स घुली होती है, कौन सी प्रोटीन? प्रतिरक्षी प्रोटीन या एंटीबॉडीज, उसे क्या कहा जाता है? इम्यूनोग्लोबुलिन्स कहते हैं। नाम क्या है इसका? इम्यूनोग्लोबुलिन्स। और है क्या ये? तो प्रतिरक्षी होती है या एंटीबॉडीज होती है। और एंटीबॉडीज की अगर कार्यप्रणाली को देखा जाए तो एंटीबॉडीज एंटीजेंस को सीधे नष्ट नहीं करती हैं, बल्कि कुछ विशिष्ट प्रक्रिया के द्वारा इनका नष्ट होना निर्धारित करती हैं। यानी सीधे सीधे उसका नाश नहीं करती हैं जो विषैले पदार्थ हैं उनका, लेकिन उनको नष्ट होने के लिए प्रेरित करती हैं। मतलब जो एंटीबॉडीज होती हैं ये हमारे शरीर में एक तरह से प्रतिरक्षा का काम करती हैं, इम्यूनिटी का काम करती हैं, या जो भी रोग पैदा करने वाले रोगाणु होते हैं, विषैले पदार्थ होते हैं, उनको खत्म करने में सहायता करती हैं। तो कुल मिलाकर के जो एंटीजेंस हैं ये हमारे शरीर में रोगों को पैदा करते हैं और जो एंटीबॉडीज हैं ये हमारे शरीर में रोगों को लड़ने की क्षमता प्रदान करते हैं या रोगों को पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों को मारती हैं।